वाद करी मरजाती है तभी नुकसान होता है, और बकरी नहीं मरी, वजन नहीं बढ़ रहा है, तो भी नुकसान. वो बजन का पेशा आप घर लाके बारा मैने भी नहीं बढ़ा पाओगे तो आपने खरीते से में वो नुक्सान करें घर आके वो इंजेक्शन लगा दिये खुस हो गए मेरी बकरी बच गई फिड़किया नहीं होगा अरे मन का भहम है उसको फिड़किया भी होगा और मरेंगी भी आंदी तुफान वाला है तो इसका नुक्सान तो आएगी नेचुरल है इसका भी रोक सकते आप तो बकरीओं कैसे पचान होगे बकरियां पालते थे तो उसमें नुक्सान होने का ज़्यादा बर रहता था लेकिन आज का यूग है वो विज्यानिक तरीके से बकरी पालन और कर्शी पालन करने का है सबसे ज़्यादा कौन-कौन सी गलतियां करते हो बकरी पालन में अपने को नुक्सान होता है और उन गलतियों को कैसे दूर करें वो सभी पॉइंट इसमें मैं सामिल करूँगा सबसे पहले बात करें तो बकरी पालन ही क्यों हो सवाल एक बार फिर सुन लिजिए कि बकरी पालन ही क्यों चुने हैं कोई अन्य पसु पालन क्यो ना चुने, तो बकरी पालन चुनने का इसके पीछे बहुत बड़ा एक रीजन है, मैं मोटा मोटे आठ कारण आपको बताओंगा, उन कारणों के वज़े से आप देखेगे कि इसी वज़े से लोग बकरी पालने करते हैं, क्या क्या कारण है वो मैं सबसे पहले आपको बताओ िहुत हैं तो गरीब के लिए ये गाए से भेकार है क्योंकि जो आपने बोलते हैं गरीब की तो ये गाएivi गई है ना दूसरी बात इसमें चलता फड़ता फरीज अब अपने को दूद है गाई बैंस का वो दो वक्त निकालते हैं अपने सुबह निकाल लिया शाम को निकाल लिया बीच में दूद की जूर्थ पड़ गई तो गाई तो नहीं देगी बैंस भी नहीं देगी लेकिन बक अपनी मा के समान होता है हमारी जो माएं हैं उनके समान इसका दूद होता है बच्चे बड़े सोक से इसका दूद पीते हैं और इसका दूद पोस्टिक भी होता है कई बीमारियों में भी इसका दूद काम आता है ठीक है पिछे डेंगों हो गये थे डेंगों में प्लेटलेट्स गिर जाती है सरीर की रोग परतिरोदक्षमता कम हो जाती है तो जिसमें बकरी का दूद है वो दिया जाता है सबसे ज़्यादा डॉक्टर सलाई सी दूद की देते हैं उसमें काफी महंगा दूद इसका बिखता है पिछे डेंगों आई थी तो इसका दूद 300-400 रुपे परति किलो चला गया था बकरीयों का इसके बाद में बात करते हैं जिवित बुआई की मसीन अच्छा ऐसे बीज जिनका कवर है वो कठोर होता है उनको ये खाकर क्या है उनका कवर तोड़कर उन बिजों को उगने योगे मनाती है तो ये जिवित बुआई की मसीन है एक तरीके से पांच्वी बात करते हैं चलता फिरता ATM ATM से क्या है हमें कभी भी पैसे निकाल लेते हैं निकाल लेते हैं ना तो ATM से हम समझ जाएंगे कि बकरी को जैसे पैसे की कभी भी जूर्थ पड़ गी तो बकरी को बेंच के आप है कभी भी कहीं भी बेंच के आप है उसके पैसे ले सकते हो तो ये ATM जैसा हो गया चलता फिरता ATM ही आपके लिए ठीक है चलती फिरती मास की मंडी चलती फिरती मास की मंडी है आप कहीं गुमाने लेके जा रहे हो खेत में रस्ते में कोई मिल गया कि आप अपने बकरा कितने में बेंच रहे हो तो उत्रूंत रस्ते में ले जाएगा तो चलती फिरती मास की मंडी है और आपको भी पता है कि भारत में सबसे ज़्यादा जो बकरी पालन है वो मास के लिए किया जाता है दूद इतना ज्यादा नहीं होता कोई एक दो नसल ऐसे है जिसमें दूद ज्यादा होता है बाकि लगबग नसल ये वो मास उतपादन के लिए ही पाली जाती है इसके बाद जो खर्पतवार फसलों में जो बिना अपने काम की चीज़ें जो उगती हैं फसलों के साथ में उनको खर्पतवार बोलते हैं और उनको ये खा जाती है तो खर्पतवार नियंतरक हो गई है उसका नियंतरन करती है इसके बाद में भविश्य का पसू तो भविश्य का पसू अ बक्रियों का कितना बड़ा मार्केट होगा और कितना इसका फ्यूचर होगा क्यों इसको रखना भी आसान है इसका खानपान भी सस्ता है और यह प्राकरतिक विशमताओं में बहुत हड़ कंडिसन में भी आसानी से रह जाती है तो इसके काफी ज्यादा बेनीफिट हैं उसी क वज़े से इसको फ्यूचर एनिमल भी बोलते हैं भविश्य का पसू तो इस सवाल का जवाब आपको मिल गया होगा कि हम बक्री ही क्यों पाले यह आठ कारण है इनकी वज़े से हमें बक्रियों को पालना बहुत जरूरी है तोटल बक्री की दोस्तो चोतिस नसल होती है वै पूरी चर्चा करेंगे नसल के बारे में बताएंगे कौन सी नसल कितना दूद देती है और कितना मास उतपादन करती है और उसका रेट है वो लगबग कितना होता है और परीवन में आपको क्या सावदानी रखनी है कौन-कौन से उसमें रोग होते हैं और आपको रख रख जो अचानक कभी भी आ जाती है और इनके बकरी पालन के नुक्सान क्या क्या है नुक्सान तो ये मालो मैं जीरो कर दूगा ट्रेनिंग में आप अगर मेरे बताई तरिके से अगर बकरी पालन करोगे तो आपको नुक्सान कभी बकरी पालन में नहीं होगा जितने भी नुक्स करने से पहले हम यह सोचते हैं कि उसमें नुक्सान क्या क्या हो सकता है आप कोई भी बिजनस क्रोसप से पहले उसके नुक्सान की लिस्ट बनाओ कि इसमें आनी क्या क्या हो सकता है और उन लोस को आप दूर कैसे कर सकते हो देखो हर लोस दूर हो सकता है हर नुक्सान है आनी ह उससे आप बच सकते हो जबकि आपको उसको अनोलेज होना जरूरी है तो सबसे पहले अपने नुकसान की बात करते है मोटा मोटे इसमें चार नुकसान होते हैं बकरी पानल में पहला नुकसान अपना होता है इसमें मरना, बकरी सबसे ज़्यादा अब सर मरने पर तो नुक्सान हो तो और क्या नुक्सान हो सकता है नहीं चार नुक्सान हो सकते हैं बकरी मर जाती है तब भी नुक्सान होता है और बकरी नहीं मरी वजन नहीं बढ़ रहा है तो भी नुक्सान है आपने चारा खिला दिया उसको खर्चा उस पर कर दिया है नसल का नुक्सान 50% मारजन आपका कम कर देता है। सबसे सोशनी वाली बात है अगर आपने गलत नसल का चुनाऊ कर लिया तो आपका 50% नुक्सान होगा उसमें série murder और चौती बात है खरीदते समय, खरीदते समय क्या-क्या नुकसान होते हैं इसके, खरीदते समय हम, मैं पूरा डिटेल से बताऊँगा आपको, खरीदते समय हम ध्यान नहीं देते हैं, या तो किसी बिचोली अजेंट से खरीद लेते हैं, या किसी मंडी लगाने वाले से खर पर ओडर करेंगें कि हाँ सर हम बकरी बेंच देंगा आप फोन नमबर लेके फोन करोगे वो उसको खिला पिलाके त्यार रखेंगे गौली-गाली दे के उसको और आप देखो कि बकरी का वजन वो तो बढ़ाके रखते हैं उसमें पता नहीं क्या खिलाते हैं वो उनको कुछ खिला के ऐसा बजन बढ़ाते हैं कि आप उसमें आमालो कि पांदस किलो बजन तो ऐसे ही बढ़ जाएगा और वो बजन का पैसा आप घर लाके बारा महिने भी नहीं बढ़ा पाओगे तो आपने खरीदे से में वो नुकसान कर लिया कभी भी बखरीद तो तो अपने जो लोड दिखाएए कैने पर मज़ जाएए उसका उसको रिकोर्ड मांगिए कि आपने कब कब रिजिस्टर तो मैंटेन करते ही है गोट फार्म होता है वहाँ पर लगबग रिजिस्टर होता है उसमें उसमें लिखा होता है कि हमने कब-कब इनका टिका करन किया है कब कौन सी कक्षाद किया है तूर इस पर अपने डिटेल से discuss करेंगे अपनी और पनी कलास इसी चीजह की है नुक्सान में में नुक्सान आपका जीरो कर दूँगा मरेंगे क्यों मरने के कितने कारण हो सकते हैं किस किस वज़ाएसे बकरी मर सकती है बीमारी की वज़ा感 मर सकती है दू क्यों कुट्टे बेडिये वे आजगल क्या है कि अगर फारम के आपने सई सेफटी नहीं बनाई उसकी वो सेड निर्मान में बताऊंगा आपको कैसे सेड बनाना है लेकिन यहां भी हम चर्चा करेंगे कि क्यों नुकसान हो गया है तो नुकसान अपने को सभी देखने हैं तो सबसे पहली बात बीमारी की बीमारी वाले नुकसान से आप बच सकते हैं कैसे कि आप जो तीन चार टिका करन है वह मैं आपको बताऊंगा डिटेल से टिका करन में बताऊंगा तो उसका टिका करन वो समय पर करवाना है दुवाईयां आपको ओरजिनल लेनी है लग बग ये दुवाईयां फरी मिल जाती है ठीक है एक दो बार आप डोक्टर से करवाईए ठीका करन और उनको देखिए कैसे कर रहे हैं कैसे नहीं है तो आप एक दो पर देखिए और देखने के बाद आप धिरी धिरे खुद लगाना सीखिए ठीका और जो cold stories वाले ठीके हैं उनकी cold चैने तूटनी ने चीए जैसे फिड़किया का टिका है तो वो ठंड बर्फ में रगा है फ्रीज में रखा होता है आप वहां से ले के आए रस्ते में आप में बस में आपको टाइम लगया दो गंटे तो वो हिट में अगर्मी में आ गया और आपने घर आके वो क्या रोगा गया मर गई उसकी cold chain टूट गई टिके की जब आप लेके आए रस्ते में जो उसकी जो ताकत थी टिके की वो खतम हो गई वो बर्फ में ही रहना जीए इसका तरीका है या तो आप अगर बकरी फारम करते हो तो वो बर्फ वाली होता ना जैसे आपने पोल आप खुद लेके उसी के अंदर और जब लगाओ फारम में तो उसी के अंदर रखें रहने दो ठीक है इंजेक्शन भरा और वापीस बर्फ में उसी में रख दिया यानि ऐसे cold chain टूटन नीची टिके कि तभी वो टिका काम करेगा नहीं तो वो टिका काम नहीं करेगा नही लेकिन उसका जो अच्छा वो रखा रहता है टिका लगा फिडकिया लगा के टिका और अलमारी में रख देते हैं कि उसको बाद में यूज ले लेंगे बड़ी बोतल आती है बाद में क्या आज लोगी वो तो नुकसान हो गया उसका खराब हो गई वो तो अगर आपको नहीं है ठीक है तो आज कल 100-100 की आती है बोतल तो वह आप यूज ले सकते हो तो यह हो गया अपना बीमारी बीमारी से बकरी नहीं मरेगी ठीक है ना सही समय पर सही टिका आपको लगाना जरूरी है उसके डी वार्मिंग करनी जरूरी है सभी बीमारी वे टिके लगाना जर तो नहीं है लेकिन जो बिमार है उसको लगाना बहुत जरूरी है इसके बाद में आंदी तुफान वाला है तो इसका नुकसान कैसे रोकोगा आंदी तुफान तो आएगी नेचुरल है इसका भी रोक सकते हैं सभी वकरियों का अपने इंसुरेंस करना है हम जो प्रजेक्ट बनाके देते हैं उसमें बाकादा लिख के देते हैं साड़े साथ परसेंट है इसका प्रजेक्ट रिपोर्ट का खर्चा इसमें चला जाएगा तो सभी का इंसुरेंस करवाना जरूरी है सबके कान में टेग लगाने जरूरी हूँँ onion पर नमर लिखना अब टेग नहीं होगा तो आप टिका करण करोगे अब सो बकरिओं कैसे पचान होगे इधर वाली बाग के इधर आ गई उसको दुबारा लगा दो गया आप यह गलती आओने का चांस रहता है यही तो था विग्यानिक तरीका यही है विग्यानिक तरीका बकरी पालन का तो से मार्केट रेट है उसके इसाफ से आपको रेट मिल जाएगा ठीक है आपको तुरंत बीमा कंपनी को फोन करना मेरी बकरी मर गई है तो यह तो डोक्टर बेजेंगे उसकी 50-200 रुपए की फीस होती है पोस्ट मार्डम करेगा डोक्टर देख लेगा किस वज़े से मरी है वो रिपोर्ट बना देगा वो पोस्ट मार्डम रिपोर्ट एक फोरम और आपकी बिमा पोलिस यह वो तिन्नों आपे कंपनी को सब्मिट कर दो वितिन 15-20 में लास्ट एक महिने में आप उस बकरी का पेमेंट आ जाएगा तो यह नुकसान अपना खतम टिका करन वाला समझ बाड़े को थोड़ा नीचे रख देते हैं तो अच्छा सीधा भी जाली लगा कि आप मत बनाओ नीचे जमीन में पहले दिवार निकालो 3-4 फूट की उसकी उपर इंगल लगा कि फिर जालीयां बांदो आप कुट्टे नीचे से खोद की भुश जाते हैं अंदर तो सबसे बाड़ा है उसको ऐसे पैक करो कि लाष्ट में एक सिंगल गैट रहे और गैट भी कैसा रहे उसके वो स्प्रिंग लगाना है खोलें छोड के अंदर गए तो वाप इस बंद हो जाए उसके अंदर बिल्ली ने गुशे क्योंकि छोटे बच्चे बिल्ली कुट्टे उनको तो अपने मैं गैट स्परिंग वाला लगाना है और जो सेड के अंदर या बाड़े का बना रहे हो तो उसमें सिधा जमीन पर आपको तार नहीं लगाने हैं जालियां नहीं लगानी है पहले तीन फिट की दिवार फिर उन पर इंगल और उस बर जालियां बांदो आप चार जिर्व कर सकते हो इतनी बाते सुनने के बाद पका कर सकते हो मेरे को पता है ठीक है ना अब इसके बाद में चलते हैं वजन कम बाली बात वजन कम होता है तो नुकसान कैसे होगा वजन कम भी अपनी गल्ती से होता है वजन कम दो तिन तरिके से हो सकता है या तो आपने उसक खाना सही नहीं दे रहे हो आप उसको, या फिर उसके पेट में प्रोबलम है, या तो कीडे हैं पेट में, या कोई बिमारी है उसको, ठीक है, यह तीन-चार चीजें मोटा-मोटी इसमें, जहां रखना बजने कम रहे रहा है इसमें, ठीक है ना, वो नसल खराब है, तो भी बजन कम रहेगा, तो देखो, वो ही खुराक हम है, इनको शिरोई सोजत है, इनको अगर वो ही खुराक देंगे, और वो ही खुराक अपने देशी को देंगे, तो शिरोई सोजत है, वो काफी डबल हो जाएंगे, तो नसल का चुनाव है, वो बजन बढ़ाने में सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट है, नसल के बाद में नम्मर आता है खान पान का, आप उनको सही प्रोटिन दे रहे होग नीरो सुक चारा है, अब देखो सडा गला खाना हम भी नहीं खाते, तम कहीं से भी जैसे फफूंद लगावा चारा लिया है, बकरियों खिला रहे हैं, कभी मत करना ऐसा, जैसे अपने खाने का जान रखते हैं, वैसे ही बकरियों के खाने का जान रखना है, ठीक है ना, उनको अपने दिल से ज़्यादा, अपने बच्चें की तरह उनको प्यार करना है, खाना खिलाते वक्त, ठीक है ना तो आपको जहां पे सुका चारा रखते हो उसके निचे पलास्टिकी पनी जमीन के मटमेटी पटचन हो बढ़िया चारा ढूंड के ले कि आओ चाहिए दस रुपे वो ज्यादा ले वो आप सस्ते के चक्र में खराब ले आओगे तो बकरियां छोड़ देंगी वो वो आपका खराब होके चला जाएगा वो महेंगे जितना ही पढ़ गया पढ़ गया नहीं रेट तो इसका उतना ही पढ़ गया लेकिन आपकी बकरियां भी वजन में कम रह जाएंगे है तो वो डबल नुक्सान होगा अगर आप घ्राब चारा ले आओगे तो पलस एहरा चारा भी शाहतiger कुरांगा है कि ह्किम से कम किमत बीजगह में कैसी भी जगह हो आपकी कैसा भी पानी हो एक बार आपको आट से दस साल आपको दुबारा लगाने की जूरत नहीं है खारा पानी है कोई दिक्कत नहीं इतना बड़ा सैड कर रहो एक बार ड्रिप बिचा के आप छोड़ दो और पानी मोटर से अपने आप लगता रहेगा जो भी आपको खात पानी देना है उसी में डाल दो आप और पानी कम से कम पानी की जूरता है दस बारा फुट उच्चा चारा जाएगा बहुत सारे नेपीर के बारे में चर्चा करेंगे अपने और जोइट किंग घास है थाईवान का वो उसके बाद जिकर करेंगे अपने तो उन सब की आगे हम जिकर करेंगे खान पान में, ठीक है? तो ये बात होगी खान पान की वो बीमारी की वज़़े से भी बज़न कम रह जाता भी, ठीक है ना? Deworming करना बहो ज़रूरी, कीळों की दूअइल देना बहो ज़रूरी है, कीडों की दूअइल भी दो परकार के होती है, एक दवाई ऐसी medicine ऐसी होती है जो हमें प्रेंगनेट बकरियों को नहीं दे सकते ठीक है ना बिना पुछे लिया है कि हमें डीम वार्मिंग की दवाई दे तो उठा के दे दिया आपने लाके प्रेंगनेट बकरियों को दे दिया अब और सुन हो जाएगा उनका तो मैं आपको इन्हें जो टिका करनवा लग पार्ट है उसमें बताऊंगा कि आपको कोण सी दवाई है वो प्रेंगनेट बकरियों को नहीं देनी और कोण सी सब को दे सकते हो ठीक है नसल खराब नसल खराब का मैंने बता दिया कि खराब नसल चुनोगे तो वजवेट कम बढ़ेगा उनका ठीक मैं अपने बात करते हैं नसल की मैंने वैसे तो बताई थी कि टोटल बकरियों की 34 नसल होती है 34 नसल ठीक है लेकिन अपने यहां पर इंडिया में लग बग दस बारा बारा नसल ऐसी है जो आम तोर पर पाली जाती है अब देखो कोई भी एक गाउं में एक जिले में एक ज्यादातर ये बलेक बंगाल है ये ज्यादा पाली जाती है ठीक है ना और राजस्तान में सिरोई सोजट वाली पाली जाती है पंजाब में बिटल नसल ज्यादा पाली जाती है तो लग बग नसल की जानकारी मैं आपको दे दूँगा कि आपको कौन सी नसल आपको बकरिय यहां पर market किस परकार का है ठीक है, हमारे यहां बड़े बकरों का market है यहां पर ज्यादा तर मेक्सिम बड़े बकरे विकते हैं और हम नसल लिया यह छोटी तो उन वे छोटों बकरे पसंद नहीं करेंगे तो अपने को demand भी देखनी है उसके इसाब से बकरियां लेके आनी है NLM में आपके पास खूब सूट है कि आप बकरियां कैसी रखना चाते हो लेकिन वो अपने को बहुत सोच समझ के चुनाओ करनी है उन बकरियों को, ठीक है नहीं सबसे पहली नसल अपनी है सिरोई नसल, सिरोई है राजस्तान में है माउंट अबू का नाम सुना होगा आपने वो सिरोई में ही है यह राजस्तान का एक जिला है यहाँ पर ज्यादा बकरिया यह सिरोई नसल की बकरिया यहाँ ज्यादा पाए जाती है इसको डिस्टी के नाम पर शिरोई नाम दे दिया है ठीक है ना इसकी किम्मत होती है 25 से 30 जार रुपे इसकी किम्मत होती है ठीक है एकदम मेच्चोर जो बकरी होती है उसकी किम्मत 25 से 30 जार रुपे होती है ठीक है तो ये special meat के लिए पाला जाता है दूद भी देता है दूद भी इसमें बकरियों में अच्छा होता है दूद के लिए भी इसको पालते हैं लेकिन ज़्यादा तर इसको meat के लिए पालते हैं दूद तीन लिटर परडे का दूद होता है इसमें मारत तीन लिटर पर देका होता है अब मैं परजणनुवाले पार्थ मेंまた pocket बताओं आपको यह एक बत बते क्यों लेक कर आति यह दो बते क्यों लेकि तीन लेकर यह और हम उसको कैसे बढ़ा सकते हैं एक बचचा देने वाली बकरी को दो सब्सक्राइब, उसको माइड़ बोलते ऐं, यह लग बघल की होती है, उसको मारवाड बोलते हैं, यह लग बग बक बलेक कलर की होती है, इस बकरी के बाल भी कमाई होती है, बाल से भी बिखते हैं, इसका मीट भी बिखता है और इसका दूद भी बिखता है, किमत इसकी ज़्यादा नहीं होती है, महरवाडी नसल की, तो ये ज़्यादा बिजनस वाले छेतर में नहीं आती है, इसके बाद में बात करें तो तीन नम लोड में ये पाली जाती है ठीक है इसका वजन कम होता है और केवल दूद के लिए पाली जाती है ज्यादा वजन नहीं होता इसमें 20-25 किलो के लगबग होता इसमें तो दूद इसका ठीक होता है तो दूद के लिए जखराना बकरिये वो पाली जाती है इसके बाद में चार नमर पर एक उलको होती है। Datathat would you choose do इंडिया में सबسे ज्यदा वजन के लिए पैसानी जाती है इनकी नाक है वो तोते जैसी अपी Spread THiau जो और जो पैसे जिए नीटे वाली जो होटी है मुझ वो आगे निकला और णाकर जीए इसले इस्को doch auto यह बकरी की किम्मत है 25-30,000, बकरे के तो आप सोच सकते हो, कितनी भी जा सकती है, जो बकरा 70-80 केजी का होगा, तो आप पान सो रुपे केजी भी करो आपे, तो आप सोच सकते हो, कितना हो गया, 40,000 के लगबग चला गया, तो इसके बकरे बहुत, जमना बरितोतापरी नसल, यह अपने क्या है कि सो बक्रियां जमनापरी लाके हम बिजनस नहीं कर सकते। मैं आपको एक ऐसा आइडिया बताऊंगा कि आप बढ़िया नसल भी रख सकते हो, देशी भी रख सकते हो, और तीन साल के बाद वो बढ़िया नसल आप भारम परिप्राप्त कर सकते हो, कम खर्चे में, वो मैं आगे बताऊंगा आपको, नसल सुदार के जो एक पॉइंट आएगा इसमें ट्रेनिंग में, उसमें आपको बताने वाला हूँ में, ठीक है, तो यह हो गई जमना परी, तोता परी, इसके बाद में बात करते हैं, इधर लिखा हुआ मैंने, इधर जग एकम थी, बलेक बंगाल, यह बंगलादेस, बं फेद और ब्राउन कलर की भी होती है, ठीक है ना, इसको मीट उतपादन के लिए पाड़ा जाता है, दो से तीन बच्चे लेके आती है, सबसे प्लस पोइंट यह, और सबसे अच्छी बात है कि कम उमर में भी यह मिचूर हो जाती है, और बच्चे उतपादन करने लग जात कम उनकी होती है, तो ज्यादातर यह बिहार में ज्यादा पसंद की जाती है, भले एक बंगाल में तो पसंद की जाती है, पच्छे 210-30वही बाता है, जो किले टो सब्सक्राइब ज्यादा पसंद करते हैं, छोटा पड़ा जी पालित जातीए, वहां पर एक नसल और भी यह में उसके बारे में आगया बताओंगा फिलाल अपने इस पर पांची नसल बोर्ड पर आ सकी है आगे और नसलों के बारे में अपने चर्चा करेंगे तो मैं मोटा मोटी एक बार रिपेट कर देता हूं ज्यान से देखना आप अपने नुकसान के क्या क्या करना हो सकते हैं पह बीमारियों में आप टिका करन सही तरीके से करना है आंदी तुफान के लिए आपको श्याड मजबूत बनाना है और इंसुरिंस करवाना है ठीक है ना और सिकार के लिए आपको श्याड बहुत मजबूत बनाना है बड़ी हा तरीके से बनाना है इसके बादे वजन कम वजन ठीक है?